इन पाँच सपनों के बारे में दूसरों को कभी ना बताएं सोते वक्त देखे गए इन पाँच सपनों का किसी से भी जिक्र ना करें वरना बड़ी मुसीबत में पड़ जाओगे आप हम आपको पाँच ऐसे शपन के बारे में बताएंगे जिनके बारे में आपको किसी से कोई भी बात साजा नहीं करनी चाहिए कहने का सीधा अर्थ है अगर आपने इन सपनों को देखा है तो इस बात को सिर्फ अपने तक ही सीमित रखे सपना हर एक व्यक्ति को आता है सायद ही कोई ऐसा होगा जिसने कभी सपना नहीं देखा किसी को इस बारे में बताने से आपको धन हानी होने की संभावना रहती है। आईए जानते हैं इन पाज सपनों के बारे में। नमबर एक फूलों का एक बगीचा यदि आपने सपने में समुद्र, पेड़ पोधे, फूलों का बगीचा, पहाड और नदी जैसी चीजे देखी हैं तो इसका अर्थ यही होता है कि आपके जीवन में बहुत बड़ी कुसकबरी आने वाली है और आर्थिक लाव भी मिल सकता है, ऐसे सपने के बारे में किसी को नहीं बताना चाहिए, अन्यता इसका प्रभाव खतम हो जाता है, नमबर दो, खुद की मरत्यु देखना, यदि आपने सपने में खुद की या किसी और की मरत्यु देखी है तो आपको घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि मौत के सपने आप का रुका हुआ काम या रुका हुआ पैसा आने वाला है आपके लिए ये सपना सुब माना जाता है ऐसा कहा जाता है कि इस तरह के सपने दूसरों के साथ साजा करने से कुशियों को नजर लग जाती है सपने में आप चांदी से भरा कलस देखते हैं तो ये सपना भी सुब माना जाता है ऐसे सपने आपके जीवन में आने वाले अच्छे दिनों की और संकेत करते हैं माना जाता है कि आपका बुरा वक्त बहुत जल्दी खत्म होने वाला है और अच्छा वक्त शुरू होने वाला है इसलिए इस सुब श्वयपन के बारे में भी आप किसी से कोई बात साजा ना करें नमबर चार सपने में भगवान दिखाई देना यदि आपको सपने में भगवान दिखाई दे तो इस से सुब कोई श्वयपन नहीं हो सकता इसका ये संकेत है कि आपके जीवन में कोई बहुत ही सुब समाचार मिलने वाला है आपके सभी बिगड़े काम बनने लगेंगे भू 5. सपने में शाप दिखाई देना अगर आपको सपने में शाप दिखाई देता है और आप उस सपने को मार देते हैं तो श्वप्न सास्तर के अनुसार इस तरह का सपना सुब संकेत देने वाला होता है इस तरह के सपने आने का मतलब होता है कि आप जल्द ही अपने सत्रों पर विजय प्राप्त करने वाले हैं ऐसे सपने के बारे में किसी को नहीं बताना चाहिए अन्यत्था इसका प्रभाव खतम हो जाता है वीडियो अच्छी लगी हूँ तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें और चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद